हेलो दोस्तों, स्वागत है polytechnic studies पे। मैं हूँ आर के सिंह एंड हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे Engineering Mechanics. चैप्टर चल रहा था मोमेंट्स एंड कपल। तो मोमेंट का थ्योरेटिकल पार्ट हम लोगों ने कंप्लीट कर दिए थे, सिर्फ न्यूमेरिकल पार्ट रह गया था, वो हम लोग करने वाले हैं इस वाले क्लास को करने के बाद, क्योंकि इस वाले क्लास में हम लोग बात करेंगे कपल के बारे में। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं कपल। अब इस कपल का मतलब बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाले कपल नहीं है, ठीक है, ओके। यहाँ पे कपल बोले तो जोड़, दो सिमिलर टाइप ऑफ फोर्स का जोड़ जिसका मैग्नीट्यूड तो सिमिलर है लेकिन डायरेक्शन ऑपोजिट है। ठीक है, मतलब क्या है कि दो फोर्स है जिसका मैग्नीट्यूड तो सेम है भैया, लेकिन इसका डायरेक्शन जो है वो अलग-अलग है, एंड दोनों ही फोर्स क्या है, पैरेलल होगा। ओके, दो फोर्स जो कि पैरेलल है, जिसका मैग्नीट्यूड सेम है लेकिन डायरेक्शन ऑपोजिट है, तो उस तरह के फोर्स को हम लोग एक साथ क्या कहेंगे, कपल कहेंगे। ठीक है, ओके, चलो तो इसका हेडिंग लगा लो फटाफट से। कपल क्या होता है, couple, what is couple? Couple is a pair of two, couple is a pair of two parallel forces, ठीक है, whose magnitudes are same but they are opposite in direction। ठीक है, तो ये होता है हमारा couple. Okay, couple is a pair of two parallel forces whose magnitudes are same but they are opposite in direction. दोनों ही फोर्स क्या होगा, पैरेलल होगा, मैग्नीट्यूड भी सेम होगा लेकिन डायरेक्शन ऑपोजिट होगा। तो भैया आप मुझे ये कहेंगे कि सर इस तरह का फोर्स का एग्जाम्पल कहाँ है, थोड़ा सा एग्जाम्पल दीजिए। कपल का एग्जाम्पल कहाँ पे? वैसे तो पार्क में हम लोग तो देखते हैं कपल, वो वाला कपल अलग अलग है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला कपल वो नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे बात करते हैं ऐसा, देखो जब हम लोग किसी बोतल का कैप खोलते हैं, किसी बोतल का हम लोग ऐसे कैप खोलते हैं तो दो उंगली से हम लोग पकड़ते हैं। ठीक है, जनरली हम लोग दो उंगली से पकड़ते हैं। तो दो उंगली से देखो, दो उंगली से हम लोग सेम फोर्स अप्लाई करते हैं। ठीक है, इस उंगली से जो जितना फोर्स अप्लाई करेंगे इस उंगली से भी उतना ही फोर्स अप्लाई करते हैं, दोनों ही पैरेलल फोर्स होगा। जैसे कि ये बॉटल का कैप है भाई, ओके, यहाँ पे एक उंगली से हम लोग इस तरफ इसको पुश करेंगे, दूसरी उंगली से इस तरफ पुश करेंगे, ठीक है। दोनों ही फोर्स सेम है एंड दोनों ही फोर्स क्या है, पैरेलल है। तो देखो यहाँ पे इन दोनों फोर्स को हम लोग क्या कह सकते हैं, कपल कह सकते हैं, जो कि हम लोग हमारे जनरल लाइफ में भी अप्लाई करते हैं, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे मेरे पास ये वाला बॉटल है, मैं अभी इसको खोलूँगा, ऐसे ऐसे खोलूँगा, ठीक है। तो मैं देखो दो उंगली से मैं ऐसे फोर्स अप्लाई कर रहा हूँ ऐसे, ठीक है। तो दोनों ही फोर्स ऑपोजिट डायरेक्शन पे है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है एंड दोनों ही पैरेलल है। तो फिर इस तरह के फोर्स को हम लोग कहते हैं क्या, इस तरह के फोर्स को हम लोग कहते हैं कपल। तो एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं ओपनिंग और क्लोजिंग। एग्जाम्पल ऑफ कपल क्या होगा, एग्जाम्पल ओपनिंग और क्लोजिंग द, अरे भाई तू हट, ओपनिंग और closing the cap of bottle, ठीक है, ये हो सकता है, या फिर ये भी हो सकता है ओपनिंग और closing the water, sorry the tap of water, tap of water, ठीक है। जब हम लोग वाटर के टैप को खोलते हैं ना, तो वहाँ पे भी हम लोग क्या करते हैं, इस तरह का एक कपल अप्लाई करते हैं, ठीक है। एक एग्जांपल, दो एग्जांपल, तीसरा चाहिए क्या, हम्म, तीसरा चलो, okay, screwing, okay, the nut bolt, ठीक है, स्क्रूइंग द नट बोल्ट, ठीक है। नट बोल्ट में हम लोग कैसे अप्लाई करते हैं दोस्तों, nut bolt by wrench, wrench से हम लोग खोलते हैं, नट को खोलते हैं ना। ऐसे देखो ये हमारा एक बोल्ट हो गया, ये बोल्ट लगा हुआ है, यहाँ पे ऐसे थ्रेड्स होगा, थ्रेड्स के ऊपर ऐसे एक, एक बोल्ट, ऐसे एक नट लगेगा ना, ठीक है, ऐसे नट लगेगा। यहाँ पे इसको हम लोग रेंच देके ऐसे क्या करते हैं, टाइट करते हैं या फिर खोलते हैं। तो रेंच कैसा होता है, रेंच का जो साइज होता है कुछ इस तरह का रेंच होता है दोस्तों। अच्छा चलो, अच्छा नहीं हुआ लेकिन हुआ, ये रेंच हुआ, ठीक है। तो रेंच के दो साइड होते हैं, एक, एक दोनों ही पैरेलल फोर्स लगाते हैं, ठीक है। एक आपका इस तरफ लगाएगा तो दूसरा ऑपोजिट दिशा में लगाएगा, ठीक है। दोनों ही पैरेलल फोर्स लगेगा and same amount of force लगेगा, ठीक है। तो ये कुछ एग्जाम्पल हो गया कपल का, ठीक है दोस्तों। चलो अब हम लोग चलते हैं आर्म ऑफ कपल। कपल का बाहु किसे कहते हैं।
कपल वैसे तो बहुत ही सीधा सा कंसेप्ट है, फिर भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इसको। अच्छा, कपल का एक और एग्जाम्पल होगा दोस्तों, कार में जो स्टीयरिंग होता है ना, कार में उसको घुमाने के लिए भी हमें कपल अप्लाई करना होता है दोनों हाथ से, तो वो भी आप बता सकते हैं आर्म ऑफ कपल। तो आर्म ऑफ कपल क्या होता है दोस्तों? The arm of couple is the, the arm of a couple is the perpendicular, perpendicular distance between the, between the line of action of two forces। ठीक है, तो कपल में दो फोर्स होता है, हम लोग जानते हैं, एक फोर्स ये, दूसरा फोर्स ये। ठीक है, दोनों का लाइन ऑफ एक्शन ड्रॉ करेंगे फटाफट से। लाइन ऑफ एक्शन फटाफट से हो गया लाइन ऑफ एक्शन। ओके, इन दोनों लाइन ऑफ एक्शन के बीच जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस रहेगा, बिल्कुल ये वाला distance, that is known as arm of couple, arm of couple. ठीक है, समझ में आ गया आर्म ऑफ कपल क्या होता है। चलो इतना तो समझ में आ गया है, तो फटाफट से हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे चले आते हैं, that is moment of couple. Moment of couple, moment of couple. ठीक है, तो देखो दोस्तों, कपल जब हम लोग किसी भी चीज़ पे अप्लाई करते हैं तो उसमें रोटेशन आता है। ओके, उसमें क्या आता है, रोटेशन आता है। मतलब मोमेंट तो लग रहा है ना, लेकिन कितना मोमेंट लग रहा है वो हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, मोमेंट हम लोग कैलकुलेट करेंगे। The moment of a couple is the product, the moment of a couple is the product of the magnitude of any one force, of any one force to the, to the, यहाँ पे हम लोग, अ, कपल आर्म भी कह सकते हैं या फिर, अ, कपल आर्म भी कह सकते हैं या फिर perpendicular distance between the line of action of two forces भी हम लोग लिख सकते हैं। तो मैं सीधे करके लिखता हूँ कपल आर्म, ठीक है, okay. The moment of a couple is the product of the magnitude of any one force to the couple arm, ठीक है। मतलब दो फोर्स दोनों ही सेम, सेम मैग्नीट्यूड के हैं, तो कोई एक फोर्स का वैल्यू ले लीजिए इनटू कपल आर्म के साथ आप मल्टीप्लाई कर दीजिए। मतलब क्या होगा मोमेंट यहाँ पे, एक ऐसा फोर्स दूसरा ये फोर्स, ठीक है, एंड यहाँ पे है डी डिस्टेंस एंड फोर्स दोनों ही एफ होगा। तो मोमेंट, मोमेंट ऑफ कपल यहाँ पे क्या आएगा, moment of couple F into D, ठीक है। एनी दोनों फोर्स में से किसी एक का value magnitude into the couple arm, arm of couple, ठीक है। तो ये हो गया हमारा मोमेंट, ठीक है ना। बात समझ में आया दोस्तों, बात बिल्कुल सिंपल सा है बात। चलो अब ये जो मोमेंट है दोस्तों, मोमेंट ऑफ कपल, एक्चुअली ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो इसका, इसका, अ, मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी रहेगा। तो डायरेक्शन कै-, कैसा रहेगा, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे द, अच्छा, moment of a couple is a vector quantity, so it has a, it has a direction also. तो इसमें क्या होगा, मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होगा। तो direction, the direction is determined by using right hand thumb rule, ठीक है। तो कपल, अ, मोमेंट ऑफ कपल का जो डायरेक्शन है वो हम लोग राइट हैंड थंब रूल से इस्तेमाल, अ, यूज़ करते हैं या फिर निकालते हैं, ठीक है, निकालते हैं। ओके, देखो मेरा राइट हैंड कौन सा है भाई, ये वाला राइट हैंड है। तो राइट हैंड को हमें क्या लेना है, ऐसे लेना है भाई, ऐसे लेना है, ठीक है, ऐसे लेना है एंड ये सारी उंगलियों को एक साथ कर देना है, ठीक है। अब देखो हम लोग उंगलियों को ऐसे घुमाएँगे भैया, ऐसे घुमाएंगे। ऐसे अगर घुमाते हैं तो मोमेंट का डायरेक्शन, इस रोटेशन का डायरेक्शन क्या है, इस तरफ है, ठीक है, इस तरफ है। एंड ये जो थंब जिस तरफ पॉइंट करेगा उस तरफ होगा आपका मोमेंट का डायरेक्शन, ठीक है। मतलब कुछ इस तरह से आ गया, ये हमारा एक्सिस है, इसको हम लोग ऐसे पकड़ेंगे, इस हाथ से ऐसे पकड़ेंगे, उंगलियों को ऐसे हम घुमाएंगे, ठीक है, ऐसे घुमाएंगे तो उंगलियां किस तरफ जा रहा है दोस्तों, अंदर की तरफ जा रहा है, मतलब, मतलब रोटेशन जो है इस तरफ है, ओके, इधर से जाके उधर जा रहा है, ऐसे जा रहा है, तो मोमेंट का जो डायरेक्शन होगा इस तरफ होगा मोमेंट, ठीक है, एंड ये है रोटेशन, ओके। तो बात समझ में आया। अभी किसी बोल्ट को अगर खोलने जाएंगे तो किस तरफ घुमाना होगा आपको, किस तरफ घुमाना होगा, तब याद कर लीजिएगा मुझे राइट हैंड थंब रूल लगाना है। अगर मैं ऐसे घुमाता हूँ, मैं मतलब ऐसे घुमाता हूँ तो फिर मेरा जो नट है वो खोल जाएगा, ओके। चलो एग्जांपल दे देता हूँ यहाँ पे आप लोगों को, क्योंकि बचपन में मैं कभी-कभी कंफ्यूज हो जाता कि किसी नट अगर जाम हो जाता ना तो किस तरफ घुमाना है नट को यार, तो मैं कभी-कभी कंफ्यूज हो जाता। तो जब से मैंने ये थंब रूल सीख लिया तो उसके बाद प्रॉब्लम नहीं होता भाई। ये नट जो है उसी तरफ खुलेगा, ये नट जो है उसी तरफ खुलेगा, ओके। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे ऐसे नट लगा दिए हैं, इस बोल्ट के साथ ये मैंने नट लगा दिए हैं, ठीक है। नट का जो डिज़ाइन होता है कुछ ऐसा डिज़ाइन होता है भाई, ठीक है। ये हमारा बोल्ट, ये है नट। तो नट को किस तरफ घुमाना है खुलने के लिए, नट को इस तरफ ऐसे घुमाना है, मतलब यहाँ से पकड़ेंगे, ऐसे रेंच लेके ऐसे घुमा देंगे, ठीक है। तो ये मोमेंट किस तरफ जाएगा, इस तरफ जाएगा, मतलब ये खुलेगा, ठीक है। नट किस तरफ जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा, मतलब खुलेगा वो, ओके। तो ये होता है हम लोग कैसे निकालते हैं राइट हैंड थंब रूल के सहारे हम लोग मोमेंट ऑफ कपल का डायरेक्शन निकालते हैं, ठीक है, ओके। चलो अब फटाफट से हम लोग क्या देख लेते हैं दोस्तों, फटाफट से हम लोग कपल का कुछ प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। तो थोड़ा बहुत मुझे लिखना होगा, तो मैं क्या कर रहा हूँ, वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके मैं पूरा बोर्ड में लिख रहा हूँ, ठीक है। देन उसके बाद डायरेक्ट हम लोग समझेंगे, क्योंकि मैं अगर लिखने जाता हूँ तीन चार पॉइंट है दोस्तों, तीन चार पॉइंट लिखने में कम से कम सात आठ मिनट तो लग जाएगा ना। तो मैं उस सात आठ मिनट को कट करके आपको डायरेक्ट एकदम लिखा हुआ चीज़ में चला जाऊंगा, लिखा हुआ, अ, बोर्ड में चले जाएंगे, ठीक है।
तो ये कुछ प्रॉपर्टी हो गया दोस्तों जो कि मैंने ऑलरेडी लिख लिया है। तो पहला क्या कहा, कह रहा है, the algebraic sum of the moments of the forces forming couple about any point in their plane is constant. मतलब क्या है, the algebraic sum of the moments of the forces forming couple about any point in their plane is constant. मतलब देखो कपल हम लोग जानते हैं दो फोर्स, दो फोर्स रहता है, दो पैरेलल फोर्सेस, ठीक है, तो दोनों का ही मोमेंट रहेगा। तो दोनों को अगर हम लोग दोनों का मोमेंट, दोनों फोर्स का मोमेंट, अ, निकाल के जोड़ देते हैं तो फिर वो क्या रहेगा, वो चाहे आपका जो कपल का पोजीशन है वो कहीं पे भी रहे वो कांस्टेंट रहेगा। मतलब क्या है, देखो यहाँ पे एक ऐसा हम लोगों ने तीन केसेस लिए हैं, ठीक है, ये आपका यहाँ पे ऐसा एक फोर्स है, दूसरा फोर्स ऐसा है, ठीक है, तो इसका मोमेंट निकालेंगे, इसका मोमेंट निकालेंगे, दोनों को अगर हम लोग अलजेब्रिक सम कर देते हैं तो जो हमें मिलेगा, ओके, अगर वहीं पे इस पॉइंट के अबाउट ऐसे एक कपल है, ठीक है, बिल्कुल सेम कपल है, यहाँ पे कपल जो है यहाँ पे है, हमें निकालना है इस पॉइंट के अबाउट, ठीक है, तो इसका मोमेंट लेंगे, इसका मोमेंट लेंगे, इसका मोमेंट निकाल के हम लोग क्या करेंगे, सम कर देंगे, ठीक है। एंड, एंड तीसरा केसेस कुछ इस तरह से है, आ, इस यहाँ पे पॉइंट है, यहाँ पे कपल हमारा जो है यहाँ पे है, ठीक है। तो तीनों ही केस में जो, आ, algebraic sum of moment of forces होगा वो कांस्टेंट रहेगा, ओके। एक ही प्लेन की अगर बात करें तो वो कांस्टेंट रहेगा, ये वाला केस, ये वाला केस, ये वाला केस, ओके। एंड यहाँ पे कहा गया है the effect of couple is independent of the position of couple in their plane, in their plane, okay. तो इन तीनों केस में हम लोग देख सकते हैं जो कपल का जो पोजीशन है वो अलग-अलग है, ठीक है। यहाँ पे, आ, बीच में हमारा पॉइंट है, मतलब इस पॉइंट के दोनों ही साइड में इक्वल साइड में हमारा दो फोर्स लगा है। एंड यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं इस पॉइंट के अबाउट कपल जो है इधर लगा है लेफ्ट साइड में। एंड तीसरे केस में देखो इस पॉइंट के अबाउट कपल जो है कहाँ पे लगा है दोस्तों, राइट साइड में। तो तीनों ही केस में जो कपल का जो इफेक्ट होगा वो बिल्कुल सेम होगा, ठीक है। ये है पहला प्रॉपर्टी। ऐसा नहीं है कि हम लोग कपल को अगर दूसरी जगह पे अप्लाई करेंगे तो, अ, जो आपका इस बॉडी में जो इफेक्ट रहेगा कपल का वो अलग हो जाएगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे भी, अच्छा भाई हम लोगों ने तो कपल को ही चेंज कर दिया, ये वाला, ये वाला कपल ऐसा है, ठीक है, तीनों ही कपल एक जैसा होना चाहिए। तो देखो कपल को हम लोगों ने यहाँ पे पोजीशन करा था, ये कपल मिला के इस, इस बॉडी को क्या घुमाएगा दोस्तों, ऐसे घुमाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी देखो इसके अबाउट घुमाएगा, लेकिन यहाँ पे भी ऐसे ही घुमाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे भी ऐसे ही घुमाएगा। मतलब कपल का पोजीशन चेंज हो जाने से कपल का इफेक्ट चेंज नहीं होता है, ये बात याद रखिएगा। दूसरा point, any two couple of equal of equal of equal moments and sense in the plane are equivalent in their effect, ठीक है। दो कपल का, दो कपल का अगर मोमेंट सेम है, ठीक है, दो कपल का अगर मोमेंट सेम है एंड वो सेम दिशा में है, तो फिर वो हम लोग उन दोनों को क्या कर सकते हैं, उन, उन दोनों का इफेक्ट भी क्या होगा, सेम होगा, ठीक है। दो कपल का मोमेंट भी सेम है, डायरेक्शन भी सेम है, तो उन दोनों का इफेक्ट भी बिल्कुल सेम होगा, क्योंकि दोनों आइडेंटिकल होगा, ठीक है। तीन नंबर देखो, two couples acting in same plane upon a rigid body whose moments are same but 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 opposite in sense, opposite in sense balance each other, ठीक है। एक रिजिड बॉडी में दो कपल लग रहा है, दो कपल का जो मोमेंट है वो तो सेम है, लेकिन वो दोनों अलग-अलग दिशा में है, ठीक है, वो दोनों अलग-अलग दिशा में है। जैसे कि, आ, जैसे कि, जैसे कि, जैसे कि बात करते हैं, हम्म, ये हमारा एक रिजिड बॉडी है दोस्तों, ये पॉइंट है, ठीक है। यहाँ पे एक कपल ऐसा लगा है, ठीक है ना, एंड दूसरा कपल जो है वो ऑपोजिट दिशा में है, ऐसा कपल है। दोनों ही कपल का मोमेंट जो है वो बिल्कुल सेम है, लेकिन दोनों ही हम लोग देख सकते हैं ये वाला कपल ऐसा है तो ये वाला कपल ऐसा है, दोनों ही ऑपोजिट सेंस में है, तो फिर ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर देगा, ठीक है, ओके। चलो चौथा पे चले आते हैं। Any number of coplanar couples are equivalent to a single couple whose moment is equal to algebraic sum of moments in individual or moments of individual couples, ठीक है। तो एक रिजिड बॉडी में तीन चार कपल लग रहा है, ठीक है, तीन चार कपल लग रहा है, तो तीनों का जो, आ, जो, आ, रिजल्टेंट फोर्स होगा उसका भी अगर हम लोग, आ, सॉरी, उसका अगर कपल निकालते हैं तो फिर क्या होगा, दोनों ही इक्वल होगा। बात समझ में आया कुछ? Any number of couples, coplanar couples are equivalent to a single couple whose moment is equal to algebraic sum of moments of their individual couple. चलो इसको मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ यहाँ पे, बात, अ, बाकी सारे को यहाँ पे मैं इरेज कर देता हूँ थोड़ा सा, ठीक है। तो एक ऑब्जेक्ट में, एक रिजिड बॉडी में इस तरह का कपल लगा है, ठीक है, इस तरह का कपल यहाँ पे लगा है, कपल, कपल ऐसे लग रहा है, ओके, तो इस बॉडी में चार जगह पे कपल लगा है, चार कपल, ठीक है। तो चारों कपल का जो आपका इफेक्ट होगा इस बॉडी में, ठीक है, तो उसको हम लोग एक सिंगल कपल में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि एक बड़ा सा हम लोग यहाँ पे कपल लेते हैं, तो देखो ये चारों का अगर हम लोग अलजेब्रिक सम करते हैं, मतलब चारों मिलके इस बॉडी में जितना इफेक्ट ला रहा है, जितना मोमेंट आएगा, जितना उसका जैसा उसका सेंस रहेगा, अगर इन सभी का जो अलजेब्रिक सम ऑफ मोमेंट है, सभी का अगर मोमेंट का हम लोग जोड़ते हैं तो जो मोमेंट मिलेगा वो अगर इस वाले कपल के साथ, ब्लू वाले कपल के साथ मैच कर रहा है, ओके, जैसे कि आपका एम सी वन ये एक नंबर के लिए एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार number plus M C two plus M C three plus M C four is equal to, अगर ये वाला होता है आर वाला मान लेते हैं एम सी आर, ठीक है। तो अगर ऐसा होता है कि सभी का अल्जेब्रिक सम, सभी का अल्जेब्रिक सम अगर इस बड़े वाले कपल के साथ इक्वल होता है तो हम लोग कह सकते हैं कि दोनों ही क्या होगा आपका इक्विवेलेंट होगा। ये चारों मिलके जो इफेक्ट करेगा ये सिंगल उतना ही इफेक्ट करेगा, बिल्कुल ऐसा ही बात लिखा गया है, ठीक है, ओके। चलो, तो ये था कपल के कुछ प्रॉपर्टीज़। तो दोस्तों कपल से इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, सिर्फ कपल आ, कपल से हम लोग जो मोमेंट निकालते हैं वो आपको समझना था, कपल का मोमेंट कैसे निकालते हैं, कैसे हम लोग आर्म ऑफ कपल निकालते हैं, एंड कपल का डायरेक्शन मोमेंट जो होता है वो उसका डायरेक्शन कैसा होता है, ठीक है। तो डायरेक्शन निकालने के लिए मैंने बताया था right hand thumb rule, okay, ठीक है ना। तो इतना सारा चीज़ें आपको याद रखना है बस। देन इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में क्या करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम लोग मोमेंट के कुछ प्रॉब्लम देखेंगे, ठीक है, मोमेंट के कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो मोमेंट एंड कपल का जो कंसेप्ट है, जो चैप्टर है, वो हमारा यहीं पे एंड हो जाएगा, ओके, ठीक है ना दोस्तों। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना एंड स्टडी बराबर करते रहना। अगर Engineering Mechanics के क्लासेस नहीं देखे होंगे तो डेफिनेटली आप जल्दी से जल्दी देख लीजिए सारे क्लासेस, क्योंकि ये आपका यहाँ पे हम लोग मोमेंट एंड कपल का थ्योरी ख़त्म कर रहे हैं। मतलब आपके सिलेबस में और सिर्फ और सिर्फ तीन चैप्टर रह गया है, फ्रिक्शन, सेंटर ऑफ ग्रेविटी या फिर सीजी, ठीक है, और रह गया आपका सिंपल लिफ्टिंग मशीन। तो इसके बाद हम लोग इधर सीजी स्टार्ट करेंगे या फिर फ्रिक्शन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चलो चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.